आज हम बनाएंगे ये एकदम soft spongy extra chocolatey triple chocolate cake. आज का ये जो cake है ना, इसमें हम कोई eggs, कोई दही, कोई अवन यूज़ नहीं करेंगे, कढ़ाई में बनाएंगे आज हम इसे। और अगर आपको मेरी तरह चॉकलेट बहुत पसंद है ना, तो ये वाला cake तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और हाँ, अगर cake पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के इस triple chocolate cake के लिए सबसे पहले हम चॉकलेटी स्पॉन्ज बनाएंगे, जिसके लिए बोल में मैंने यहाँ पर लिया ये आधा कप हल्का सा गर्म दूध। ये दूध बस इतना सा ही गर्म है कि इसे हम आराम से हाथ लगा सकते हैं। और इस दूध में अब जाएगी एक छोटा चम्मच जितनी कॉफ़ी पाउडर। हल्की सी कॉफ़ी ना आप अपने Chocolate cake में जब ऐड करते हो तो चॉकलेट का फ्लेवर एनहेंस हो जाता है, तो आप हल्की सी कॉफ़ी ज़रूर ऐड करिएगा Chocolate cake में। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें विनेगर यानी कि सिरका ऐड किया है, आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को एक बार मिक्स करके ना इस दूध को पाँच मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि दूध जो है ना ये फट जाए। और इतनी देर में हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो आज के इस cake को बनाने के लिए मैंने तो यहाँ पर ये छः बाय छः इंच का एक स्क्वायर cake टिन लिया है। आप कोई छः इंच का राउंड cake टिन भी ले सकते हो। नहीं है कोई भी cake टिन तो कोई एल्यूमिनियम सॉरी स्टील का डिब्बा रखा होगा घर में, तो उसमें भी आप cake बना सकते हैं। तो पहले हमें मोल्ड को ऑयल से ग्रीस करना है, फिर बटर पेपर लगा के इसे ग्रीस करेंगे तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। और इसके बाद अब आज के इस cake को मैं कढ़ाई में बनाकर दिखा रही हूँ आपको। तो अगर आपको भी कढ़ाई में बनाना है तो कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर इसमें नमक डाल दो और कोई भी स्टैंड रख दो या फिर किसी प्लेट को उल्टा करके रख सकते हो और इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक गर्म हो जाने देंगे। और इतनी देर में अब ये जो दूध हमने एक साइड पर रखा था, अब आप देख रहे हो कि ये फट गया है, हल्के हल्के से ना गांठे थक्के थक्के जैसे बन गए हैं इसमें। तो ये बन गया हमारा होममेड बटर मिल्क। तो अब आपको एगलेस cake के लिए बटर मिल्क तक भी लाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर बना सकते हैं। अब इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेने हैं। तो एक चौथाई कप मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है और साथ में डालेंगे आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। इन सारी चीज़ों को ना पहले हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तकरीबन तीस से चालीस सेकंड तक मिक्स करेंगे ताकि मिक्सचर एकदम क्रीमी और एरी हो जाए। इसे मिक्स करने के बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कप मैदा। मैं मैदे से बना रही हूँ आज ये Triple Chocolate Cake. आप सेम क्वांटिटी गेहूं के आटे की भी ले सकते हैं। और साथ में इसमें एक तिहाई कप मैं डाल रही हूँ कोको पाउडर, क्योंकि ये cake एक्स्ट्रा चॉकलेटी होने वाला है। और एक छोटा चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा क्योंकि विनेगर डाला है हमने, और एक पिंच नमक डाल के इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। आ, इसके बाद अब हम बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से एक स्पैचुला के साथ ना इसे इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर कभी भी ओवर मिक्स या तेज़ तेज़ मिक्स नहीं करना है। इसे मिक्स करने के बाद अभी ये बैटर काफ़ी ड्राई है, तो इसमें मैं एक तिहाई कप दूध और ऐड कर रही हूँ। और अब की बार ये जो दूध है ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला है। तो बस दूध ऐड करके फाइनली हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं कि रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी है।
अच्छा, अब हम triple chocolate cake बना रहे हैं तो चॉकलेट स्पॉन्ज में भी एक्स्ट्रा चॉकलेट जाएगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ली है ये आधा कप जितनी डार्क कंपाउंड चॉकलेट। इसको मैंने बस छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और रैंडमली कट किया है, कुछ टुकड़े बड़े हैं थोड़े छोटे हैं। और मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है, आप चाहो तो इसी तरह से डार्क या मिल्क कंपाउंड ले सकते हो, मिक्स करके ले सकते हो, या फिर अपनी फेवरेट dairy Milk Chocolate या फिर कोई भी और चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हो। तो बस इस चॉकलेट को डाल के इसे बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब फाइनली इस बैटर को हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा सा टैप कर लेंगे। और इतनी देर में अब हमारी ये कढ़ाई भी अच्छे से गर्म हो गई है। तो अब हम अपने इस cake को बेक करने के लिए रख देंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम के ऊपर। टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार 30 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आप इस cake को अवन में बना रहे हो तो आपको प्री हीटेड अवन में इसे 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ जाएगी। तो इस cake को रखे हुए मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं। आप देख रहे हो कि cake कितना अच्छे से फूल गया है। एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर लेंगे तो टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि cake अच्छे से बेक हो गया है। तो है ना बहुत ही आसान ये चॉकलेटी cake बनाना। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे। cake को पहले पूरे अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। और इतनी देर में अब हम अपने इस Chocolate cake को एक्स्ट्रा चॉकलेटी बनाएंगे, जिसके लिए हमें बनाना है Chocolate ganache. और इसके लिए अब की बार मैंने यहाँ पर ये 150 ग्राम कंपाउंड चॉकलेट ली है, जिसमें थोड़ी सी डार्क कंपाउंड थी और थोड़ी मिल्क कंपाउंड, इन दोनों को मिक्स करके लिया है। आप चाहो तो किसी भी एक तरह की चॉकलेट ले सकते हो, या dairy Milk Chocolate हो तो वो भी चल जाएगी। और इस चॉकलेट में अब हम डालेंगे 75 ग्राम जितनी cream. Amul fresh cream blue pack वाली जो मार्केट में बहुत ईजिली अवेलेबल है, वही डाली है मैंने। आप वैसे दूध से भी गनाश बना सकते हो, बिना क्रीम दूध का गनाश की रेसिपी चाहिए तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर चेक करिएगा। अच्छा, इन दोनों चीज़ों को हमें मेल्ट करना है। मैं डबल बॉयलर मेथड ले रही हूँ, जिसके लिए एक सॉस पैन के ऊपर थोड़े से पानी को गर्म करके अब इसके ऊपर हम रख देंगे अपना ये बोल और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे जब तक चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। आप चाहो तो माइक्रोवेव में भी चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हो। तो बस थोड़ी देर में हमारी ये चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारा ये लशियस Chocolate ganache तैयार हो गया है। गनाश को अब हम एक साइड पर रख देंगे, हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। और इसके बाद अब हम फाइनली फिर से चलेंगे अपने इस cake की तरफ। तो ये cake अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। इसे हम सबसे पहले डीमोल्ड कर लेंगे। तो cake को डीमोल्ड करने के लिए सबसे पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग कर लेना है और फिर किसी भी बोर्ड या प्लेट के ऊपर आप इसे उल्टा करिए, cake बहुत ईजीली बाहर आ जाएगा। बटर पेपर को हटा देंगे और अब आप इस cake का एक बार टेक्सचर चेक करिए। ये जो नीचे ब्लैक ब्लैक दिख रहा है ना, ये चॉकलेट चंक्स जो हमने ऐड किए थे ना, वो है जो cake में एक्स्ट्रा चॉकलेटीनेस ऐड करता है। और cake एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इस cake में से।
अच्छा, अब हमारे पास ये जो cake आ गया ना, इसे हम कवर कर देंगे अपनी इस Chocolate ganache के साथ, जिसके लिए मैंने cake को अब उल्टा करके रखा है क्योंकि ऊपर का पार्ट प्रॉपरली इवन नहीं था। चाहो तो आप ऊपर का अनइवन पार्ट रिमूव कर सकते हो, cake को सीधा रख सकते हो, बट मुझे कुछ भी पार्ट cake का वेस्ट नहीं करना था, इसलिए मैंने उसको उल्टा करके रखा। और अब ये जो गनाश हमने बना कर रखा था इसे अब हम इसके ऊपर पोर कर देंगे और पूरे cake को मैं गनाश से कवर कर रही हूँ। गनाश देखते ही ना मुँह में पानी आ जाता है, है ना। तो बस इस तरह से पूरे cake को गनाश से कवर करके अब मैं इसे पाँच दस मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख रही हूँ ताकि गनाश हल्का सा सेट हो जाए। और इसके बाद अब हम अपने इस cake के लिए थर्ड चॉकलेट लेयर तैयार करेंगे, जिसके लिए अब की बार मैंने ली है मेरी फेवरेट dairy Milk Chocolate. वैसे मुझे तो dairy Milk Chocolate पसंद है, आपको कौन सी चॉकलेट पसंद है मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। और हाँ, फोर्टी फोर्टी रुपीज़ वाले दो पैक लिए हैं मैंने, जिसमें से ना दो छोटी छोटी सी बार्स मैंने रख भी ली थी खुद के लिए, बट आप सारी यूज़ कर लीजिएगा। चॉकलेट जितनी ज़्यादा हो उतनी ही कम रहती है। तो बस अब इस चॉकलेट को मेल्ट करना है। मैंने अब की बार माइक्रोवेव में इसे मेल्ट कर लिया है और हमारी ये मेल्टेड dairy Milk Chocolate बन गई है। और इतनी देर में अब ये गनाश वाले cake को रखे हुए फ्रिज में तकरीबन दस पंद्रह मिनट हुए थे, तो गनाश हल्का सा सेट हो गया है। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे अपनी ये चॉकलेट। तो पूरी मेल्टेड चॉकलेट डाल देनी है, जितना अच्छे से कवर कर सकें cake को कवर कर दीजिए। मैंने मोस्टली टॉप पार्ट को कवर किया है। आ, इसके बाद अब फाइनल गार्निशिंग के लिए भी इसमें और चॉकलेट जाएगी, तो थोड़ी सी ग्रेटेड चॉकलेट डाल रही हूँ मैं इस तरह से साइड्स पर। आप जैसे चाहो अपने cake को गार्निश कर सकते हो। तो बस फाइनली तैयार हो गया है हमारा ये ट्रिपल चॉकलेट Chocolaty cake. आप देख रहे हो कि देखने में ही कितना यमी है ये cake. इसमें एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी है, साथ में extra chocolatey chunks cake sponge में भी मिलेंगे, Chocolate ganache और ऊपर से ये चॉकलेट, बहुत टेस्टी बनता है ये cake. तो आप भी ट्राई करिए इस रेसिपी को, मेरे साथ अपनी पिक्चर्स ज़रूर शेयर करिए इन सारी रेसिपीज़ की मेरे इंस्टाग्राम पे। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।